Hello friends, welcome to Shravi and Shruti's world. मैं हूँ श्रुति।
और मैं सावी।
I hope आप लोग ठीक होंगे। हम लोग भी ठीक हैं यहाँ पर। अभी मॉर्निंग, अभी यहाँ पर दोपहर में एक बज रहा है। हम लोगों ने अपना लंच फिनिश कर लिया है। तो हम लोग उस दिन बीआरपी कार्ड लेने के लिए गए थे अपना लास्ट व्लॉग में। तो मैं आपको आज अपना बीआरपी कार्ड दिखाती हूँ और उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें बताती हूँ। जैसे कि ये है मेरा बीआरपी कार्ड।
और ये है मेरा भी यार प्रीता।
हाँ, ये श्रावी का बीआरपी कार्ड है। ओके, तो इस बीआरपी कार्ड में यहाँ हमारी फ़ोटो होती है। Then इसके बाद यहाँ पर नाम, इस पर ऊपर लिखा हुआ है रेसिडेंशियल परमिट। यहाँ पर ये वैलिड कब तक है, इसकी वैलिडिटी। यहाँ पर place of date issue, place and date, place and date issue, यहाँ पर डेट लिखी हुई है। टाइप ऑफ कार्ड, कि टाइप ऑफ क्या कार्ड है। और इसके बैक साइड में मेरा date of birth, birth place और ये इंश्योरेंस नंबर, ये इंश्योरेंस नंबर है।
नहीं।
देखिए फ्रेंड्स, ये श्रावी का बीआरपी कार्ड है। क्योंकि श्रावी माइनर है, फोर इयर्स की है, तो इसके में इंश्योरेंस नंबर नहीं होता है। बच्चों के जिन, जिनके सोलह साल से कम एज है उनके में इंश्योरेंस नंबर नहीं होता है, इसलिए श्रावी के में इंश्योरेंस नंबर नहीं है। ये श्रावी का नाम है, श्रावी की पूरी डिटेल्स हैं। ओके, ये श्रावी का कार्ड है। तो नेक्स्ट है कि हम लोगों को वहाँ पर जाकर क्या क्या डॉक्यूमेंट लगे। जब हम लोग वहाँ पोस्ट ऑफिस पहुँचे, पहले तो पोस्ट ऑफिस जैसा बिल्कुल नहीं था, बहुत ही अच्छा एक शॉपिंग मॉल टाइप का उन्होंने बना के रखा है और उसके अंदर पोस्ट ऑफिस था। पोस्ट ऑफिस पे हम वहाँ गए, उन्होंने हमसे हमारे पासपोर्ट मांगे डॉक्यूमेंट्स में, हम लोगों ने अपने पासपोर्ट दिए। Then वो हमारा बीआरपी कार्ड लेकर के आई, उन्होंने हमारा फेस वेरीफाई किया और हम लोगों को हमारा ये बीआरपी कार्ड दे दिया। इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट नहीं लगा। लेकिन जब हम बीआरपी कलेक्ट करते हैं तो वो लोग हमसे हमारा टेम्परेरी या परमानेंट जो भी यहाँ का एड्रेस है वो मांगते हैं। तो उसके लिए हम जब भी कोई भी बीआरपी कलेक्ट करने के लिए जाए तो अपना यहाँ का एड्रेस उसको पूरा पता होना चाहिए। वो लोग वहाँ पर पूरा लिखवाते हैं। जो आपको लोकल का नंबर आप लोगों ने यहाँ का लिया है वो आपको चाहिए, वो वो लोग लिखवाते हैं। तो टेम्परेरी, हमारा टेम्परेरी एड्रेस था, अभी हम लोग लॉज में रुके हुए हैं, तो हम लोगों ने यहाँ का एड्रेस, यहाँ का एड्रेस दिया और हम लोगों के जो यहाँ के नंबर हमको मिले हैं लोकल, वो हम लोगों ने दिए। उसके बाद उन्होंने हमारा, इसके अलावा कोई और डॉक्यूमेंट नहीं लगता, सिर्फ आपका पासपोर्ट लगता है और कुछ नहीं लगता है। तो हम लोगों ने अपना बीआरपी कार्ड कलेक्ट किया। बीआरपी कार्ड एक्चुअली यहाँ पर बहुत नेसेसरी है, उसके बिना हम लोग यहाँ पर नहीं रह सकते हैं, क्योंकि हमको हर जगह वो डॉक्यूमेंट के रूप में वहाँ पर बीआरपी कार्ड हमारा लगता है। जब आपको एक बार बीआरपी कार्ड मिल जाता है तो एक बार आप उसको चेक कर लीजिए पूरा कि उसमें आपकी सारी डिटेल्स सही हैं या नहीं, कोई करेक्शन तो नहीं कराना है। एक बार जब वो आपको कंफर्म हो जाए कि हाँ पूरा सही है तो फिर आप आपको वो कार्ड मिल गया। देन फिर हम लोग बाहर निकले, वहाँ बहुत अच्छा मार्केट था पूरा, वहाँ इंडियन शॉप्स थे बहुत सारे, ग्रॉसरी के बहुत सारे शॉप थे इंडियन। हम लोगों ने थोड़ी सी ग्रॉसरी शॉपिंग भी की, बाकी खाने पीने की बहुत अच्छी शॉप थी, मैकडी वगैरह सब कुछ था। तो हम लोग थोड़ा टाइम वहाँ पर घूमे, घूमने के बाद में हम लोग यहाँ से तो टैक्सी से गए थे, बट हम लोगों ने सोचा थोड़ा बस भी एक्सप्लोर की जाए। तो हम लोगों को एक्चुअली बस का कोई बस स्टॉप नहीं पता था, हम लोगों ने ऑनलाइन चेक किया तो उसमें एक यहाँ के बस स्टॉप जो है अल्फ़ाबेटिक नाम, अल्फ़ाबेट के हिसाब से बस स्टॉप के नाम है। तो हम लोगों ने देखा कि उसमें के बस स्टॉप पे हमारा बस आएगी, जो कि हमको रेड हिल तक छोड़ेगी और रेड हिल से हमको दूसरी बस मिलनी थी। बट हम लोग सीधे सीधे गए, वहाँ पे आर और एस हमको मिले, हमको के बस स्टॉप नहीं मिला। फिर हमने बहुत ढूंढा इधर से उधर उधर, लास्ट में जब हमको पता चला कि जिस जगह से पोस्ट ऑफिस से हमने अपना बीआरपी कलेक्ट किया था उससे हम थोड़ा सा आगे गए और left hand left hand side में टर्न था और थोड़ा सा आगे जा कर के के बस स्टॉप था। बट हम पूरे उसमें बहुत लंबा लंबा घूमे। फिर हम जैसे बस स्टॉप पे पहुँचे तो वहाँ पर हमने बहुत टाइम वहाँ पर जो हमारी बस थी उसी का उसका नंबर नहीं आ रहा था, शो नहीं कर रहा था, बाकी सारे नंबर शो कर रहे थे। तो हम तब भी कंफ्यूज हो गए कि बस आएगी या नहीं आएगी। बट हमने थोड़ी देर बाद देखा कि जैसे जो हमारे फ़ोन में हमको टाइम बता रहा था इंटरनेट पे, उसी टाइम के अकॉर्डिंग हमारी बस आ गई। तो हम लोग वहाँ से बैठे, बस में बैठ के हम लोग रेड हिल आए, रेड हिल पर उतरे, वहाँ से हमको हंड्रेड नंबर की बस मिली और वहाँ से हम लोग वहाँ से हम लोग तो वहाँ से हम लोग हंड्रेड नंबर की बस में बैठ के अपने यहाँ ब्राइटन रोड हॉर्ले के स्टॉप पर उतरे। यहाँ से हमारा ये जो गेस्ट हाउस है टू मिनट्स वॉक है, तो हम लोग वहाँ से वॉक करके अपने घर आ गए। तो फ्रेंड्स उस दिन मैं आपको ये सब चीज़ें दिखा नहीं पाई थी, एक्चुअली हम लोग बहुत थक गए थे, बहुत लेट भी हो गया था और दूसरा ये बस की वजह से हम लोगों ने बहुत पैदल चला तो थक गए थे, इसलिए मैंने आपको सब चीज़ें नहीं बताई। आज मैं आपको दिखा रही हूँ। आई होप आप लोगों को ये सब चीज़ें थोड़ी यूज़फुल लगी हों। जो लोग यहाँ आ रहे हैं उनके लिए बहुत यूज़फुल है ये सारी चीज़ें। तो अगर आपको ये व्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तब तक के लिए टेक केयर, बाय। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय।
बाय।